Hello everyone, welcome back to my channel triple seven soul tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए, अर्जेंट मैसेजेस जानेंगे डिवाइन की तरफ से आपके लिए क्या आ रहे हैं, क्या अर्जेंट मैसेजेस डिवाइन आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या आपको पता होना चाहिए अभी। तो जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊंगी। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है आप सभी लोगों के लिए। ये टाइमलेस रीडिंग है, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं रीडिंग को। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। डिवाइन क्या अर्जेंट मैसेजेस आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। Let's see. Change of place, okay, blessings, pay time, selection. Okay, first of all guys, अगर आप बहुत टाइम से एक ही जगह पर काम कर रहे हैं या एक डायरेक्शन में आप बैठ रहे हैं, कोई भी डायरेक्शन हो सकती है, south, north, east, west, you need to change the place. और मे बी अगर आप घर पर पढ़ाई करते हैं या फिर um, जो भी आपको लगता है कि आप इसी पर्टिकुलर प्लेस पर काम कर रहे हैं, ठीक है, मैं आपको आप जॉब चेंज करने के लिए नहीं कह रही हूँ, लेकिन यहाँ पर अगर आप जैसे स्टूडेंट हैं और आप अपने घर पर ही स्टडी कर रहे हैं, या फिर अगर मुझे यहाँ यहाँ से इस कार्ड से ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपको अपना प्लेस चेंज, अपनी डायरेक्शन चेंज करने की ज़रूरत है, प्लेस चेंज करने की ज़रूरत है। यानी कि अगर आप घर पे पढ़ रहे हैं तो मे बी आपको लाइब्रेरी ज्वाइन कर लेनी चाहिए, ठीक है, या फिर कोई ऐसी एक्टिविटी ज्वाइन करनी चाहिए जहाँ पर थोड़ी टाइम के लिए आप अपना प्लेस चेंज करें, लाइक आप डांस क्लास ज्वाइन कर लीजिए या फिर आप जिम ज्वाइन कर लीजिए, कुछ ना कुछ चेंज अपनी ज़िंदगी में लेकर आइए। और अगर बहुत टाइम से एक ही डायरेक्शन में बैठकर पढ़ रहे हो या एक ही जगह पर पढ़ाई करते हो या अपना प्रोजेक्ट बना रहे हो या फिर अपने इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हो, you need to change the place. अगर ऐसा करते हो तो आपके पास ब्लेसिंग्स आएंगी। आप बहुत टाइम से, हो सकता है आप, आप आपकी इंट्यूशन आपको कह भी रही है कि आपको ये काम करना है, अपना प्लेस चेंज करना है, बट आप नहीं स्टेप ले पा रहे हो, डिले हो रहा है। क्यों डिले कर रहे हो? इसको तो जल्द से जल्द करो, तो मुझे लगता है आपके पास जल्दी ब्लेसिंग्स आ जाएगी और जो कर्मा का जो फल मिलना है वो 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 मिलना शुरू हो जाएगा आपको। जैसे आपको अभी तक रिजल्ट नहीं मिल रहा ना, मे बी आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाए, क्योंकि जो आप बोओगे वो आप पाओगे। It comes back to you time and again, you have to pay for your deeds, ठीक है। तो डेफिनेटली कर्मा पे होगा, but you need to change the place.
ये एक इंपॉर्टेंट मैसेज आपके लिए निकल कर आया है। पहले ही कार्ड से मुझे पता लग गया था। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपको अपना प्लेस चेंज करना है, मतलब सिटी चेंज करनी है आपको, आपको कंट्री चेंज करनी है। अभी तो फ़िलहाल काम की बात हो रही है, काम नहीं बन रहा है तो आपको हो सकता है अपनी डायरेक्शन चेंज करने की ज़रूरत है, अपना प्लेस चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि चेंज कुछ पॉजिटिविटी लेकर आ सकता है। तो उसी चीज़ की तो आपको ज़रूरत है इस टाइम। एंड सिलेक्शन का कार्ड है यहाँ पर, what you choose become your destiny. Place को जब चेंज करोगे तो नेगेटिव बिल्कुल नहीं सोचना है, थोड़ा सा भी नेगेटिविटी नहीं लेकर आनी है, क्योंकि जो आप सोचोगे, जो आप फील करोगे, देन वही आपकी डेस्टिनी बन जाएगी। तो स्टक फील नहीं करना, नेगेटिव फील नहीं करना, think positive all the time and then you will get desirable result. ये एक स्ट्रेटजी आपके लिए डिवाइन ने यहाँ बनाकर भेजी है, जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। तो ये चीज़ आपको करना ही करना है। अगर आपकी भी इंट्यूशन आपको कहती है कि यस आपको ऐसा करना है तो बिल्कुल करिए। मुझे लगता है आप में से काफ़ी सारे लोगों के माइंड में तो आ भी रही होगी ये बात कि थोड़ा डायरेक्शन चेंज करते हैं, प्लेस चेंज करते हैं, कुछ चेंजेस लाइफ में लेकर आते हैं, तो थोड़ा सा अच्छा फील करोगे आप। Make the right choice, delay मत करो इस चॉइस को पूरा होने में, क्योंकि ये तो बिल्कुल सही है। पेशेंस का भी कार्ड है, respect and be positive. Leave for now. जो भी अननेसेसरी थिंग्स जो हो रही हैं आपकी लाइफ में, प्लीज़ आप उनको भूल जाएं, उनको छोड़ दें। Sometimes it's better to earn a bad name और leave for a higher goal. कभी-कभी क्या होता है ना, चुप रहकर अगर हम बुरे बन रहे हैं तो बनने दो, बिकॉज हमारे लिए हमारा जो गोल है ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस चीज़ पर ज़्यादा कंसीडर करो। देखो अभी अपने गोल पर ही ज़्यादा कंसीडर करो, क्योंकि ना मुझे ना एक चीज़ यहाँ से मिल रही है आप लोगों के लिए, आप केपेबल हैं, आप हर चीज़ अचीव कर सकते हैं, लेकिन आपके लिए ना अभी दरवाजे नहीं खुले हुए, बिकॉज पेशेंस का कार्ड है यहाँ पर। Patience, it, it means you are capable, you are capable, but आपके लिए दरवाजे नहीं खुले हैं। दैट इज़ वाई आपको सफ़र करना पड़ रहा है, आपको वेट करना पड़ रहा है और आपको ना थोड़े से चेंजेस अपनी लाइफ में लाने पड़ रहे हैं, बिकॉज अभी तो सही समय नहीं है। इसके अलावा अपने बड़ों की और अपने टीचर्स मेंटर्स की हमेशा रिस्पेक्ट करो, क्योंकि वो आपसे बड़े हैं, उन्होंने आपको कभी ना कभी कुछ ना कुछ तो ज्ञान दिया है, तो उनकी हमेशा हमेशा ही रिस्पेक्ट करो। उनको कभी भी आपको ऐसे नहीं फील करना कि अरे इस, इस इंसान ने मेरे लिए किया ही क्या है, ऐसा नहीं सोचना है। चाहे थोड़ा सा भी किया है बट किया तो है ना। आप, आप आज आप यहाँ तक पहुँचे हैं तो इसका मतलब उनका कुछ ना कुछ तो मेजर रोल रहा, रहा है आपकी लाइफ में, आपके पेरेंट्स का, आपके टीचर्स का, आपके मेंटर्स का, ठीक है। तो उनको कभी भी आप ऐसे नहीं सोचें, उनके लिए कोई गलत फीलिंग्स अपने अंदर मत लेकर आए कि इस, इस पर्सन ने हमें उतना नहीं सम-, समझाया या उतना अच्छा ज्ञान नहीं दिया या उतने एफर्ट्स नहीं लगाए, इस तरीके से नहीं आपको सोचना है।
हमेशा उनकी रिस्पेक्ट करनी है, ठीक है। मेक द राइट चॉइस। जैसे कि अब जो भी आपके माइंड में आ रहा है कि आपको डिसीजन लेने चाहिए तो भाई ले लो, बिकॉज आपको ज़रूरत है। Okay, make the right choice and patience, क्योंकि मैंने बता ही दिया आपको कि अभी आपके लिए सही समय नहीं है, दैट इज़ वाई आपको वेट करना पड़ रहा है। बट आप ब्लेसिंग्स तो आपको मिलेगी हंड्रेड परसेंट। अगर आप थोड़े से चेंजेस ले आओ तो आपको ये ब्लेसिंग फील होने लगेगी। ब्लेसिंग्स तो अभी भी मिल रही है, बट आप क्योंकि आपके काम नहीं बनते तो आप थोड़ा सा डीमोटिवेट हो जाते हैं। थोड़े से चेंजेस अभी आपको आपको ज़रूरत है लेकर आने की अपनी लाइफ में, तभी आपके काम बनेंगे, वरना तो फिर आप एक ही साइकिल में बार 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 घूम रहे हो, जो कि अच्छा भी नहीं है आपकी मेंटल हेल्थ के लिए। तो बहुत चीज़ें आपको इम्प्रूव करने की अभी ज़रूरत है। जल्दी जल्दी कर लो, क्यों डिले कर रहे हो? जो काम करना है वो करना ही है। डोर टू रोमांस, रोमांस भी चाहिए आपको लाइफ में, तो कैसे आएगा अगर प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स रहेगी तो रोमांस कैसे आएगा? रोमांस चाहिए, विक्ट्री चाहिए, तो आपको थोड़े से चेंजेस लाइए और फिर देखिए वर्क करते हैं या नहीं करते हैं। क्योंकि लाइफ में ना तभी सब कुछ मिलेगा जब आप एफर्ट्स लगाओगे। अगर आप एफर्ट्स नहीं लगाओगे तो आप जहाँ हो वहीं रहोगे। जैसे कि इंसान एक ही जगह खड़ा है, ये अगर एफर्ट्स लगाए तो ये गेट खोलकर आगे बढ़ सकता है, एंजॉय कर सकता है, बट इसने खुद ही चॉइस किया ना, चूज़ किया है कि यहीं पे रहेगा, तो फिर कुछ नहीं हो सकता इस इंसान का। तो अगर आपको इम्प्रूवमेंट्स चाहिए, विक्ट्री चाहिए, आप चाहते हैं रोमांस आपकी लाइफ में आए, तो फिर आपको थोड़े से एफर्ट्स लगाने हैं। अगर आपको लाइब्रेरी नहीं ज्वाइन करनी या कोई ऐसा आप बाहर नहीं जाना चाहते हैं, तो जिस डायरेक्शन में बैठते हो, जिस भी दिशा में बैठते हो, वहाँ ना बैठ के चेंज करके देख लो, दूसरे रूम में बैठ के पढ़ के देख लो, कुछ इस तरह के चेंजेस ले आओ, या तो फिर कुछ ऐसा करके देख लो, पर चेंजेस तो लाने पड़ेंगे, ठीक है। Ask for help from others. Year from now, not the right time. ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि राइट टाइम तो अभी दिख भी नहीं रहा है कहीं से कहीं तक भी। और अगर आपने देखो ज़्यादा ही डिले किया या अच्छे से फोकस नहीं किया तो एक साल भी लग सकता है आपको जो आप मांग रहे हो ना उसको मिलने में। Ask for help from others. अगर आपको लगता है दूसरे आपकी किसी भी वे में मदद कर सकते हैं तो आप पूछ सकते हो, वरना अदरवाइज तो आप डिवाइन से ही हेल्प मांगिए, उन्हीं से आप पूछिए। लेकिन अगर किसी पर ट्रस्ट है तो उसको आप पूछ सकते हो, लेकिन ज़्यादा भी डिस्कशन नहीं करना है। एक हेल्प की तरह आप पूछ सकते हो, अगर वो दे दें तो ठीक है, नहीं तो फिर आप अपने तरफ से तो काफ़ी डिस्कवर कर ही रहे हो, उतना भी काफ़ी है।
लेकिन आप रुकना मत, हमेशा ही कुछ ना कुछ मैनिफेस्ट करते रहो, आगे बढ़ने के बारे में ही सोचो, क्योंकि यही चीज़ आपको विक्ट्री तक लेकर जाएगी आपकी लाइफ में। पर अभी राइट टाइम नहीं है गाइस, तो थोड़ा पेशेंस रखिए। डिवाइन आपको पेशेंस रखने के लिए कह रहे हैं। काली माँ, फेसिंग फियर, जो भी डर है आपके अंदर उसको फेस करना सीख जाइए, क्योंकि मेजर स्पिरिचुअल चेंजेस तो आपकी लाइफ में अनफोल्ड होने वाले हैं, आपके सामने आने वाले हैं। This is your chance to soar. अब ये आपका चांस है, अब आपका चांस है कि आप आगे बढ़ो, बहुत आगे बढ़ो, ऊंचाइयों को छुओ, ठीक है। तो आप कब छू पाओगे ऊंचाइयों को? जब आप अपने फियर को ख़त्म कर लेंगे। तो फियर ख़त्म करने की कोशिश करो। जब काली माँ का सपोर्ट है देन विक्ट्री डेफिनेटली आपको मिलेगी मिलेगी। लेकिन ये अपने दिमाग में रख लें कि अभी राइट टाइम नहीं है, बट विक्ट्री तो आएगी हंड्रेड परसेंट, बट अभी राइट टाइम नहीं है, तो जल्दबाजी नहीं करनी। अभी अपने अंदर इम्प्रूवमेंट्स के बारे में ज़्यादा सोचिए, क्या लेकर आने हैं इम्प्रूवमेंट्स, ठीक है। और फिर उसके बाद आप मैनिफेस्ट उन चीज़ों को करना शुरू कर दें, इम्प्लीमेंटेशन करना शुरू कर दें, ताकि आप जल्द से जल्द अपने डर को ख़त्म कर कर ऊंचाइयों को छुएं और जो चाहते हो वो आपको मिल जाए। Okay, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।